Welcome to DBCA daily Bihar current affairs में आप सभी का स्वागत है। हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे वीक टू का करंट अफेयर्स। वीक वन का पहले ही हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर दिए हैं, चैनल पर अवेलेबल है या डिस्क्रिप्शन में जाकर आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। सबसे पहले आप लोग वीक वन का देखें, फिर जो इस वीडियो को आप लोग वीक टू वाला अभी देखिएगा। हम लोग यहाँ पे वीक टू का यहाँ पे कवर करेंगे, जो कि आठ से चौदह जनवरी 2021 तक के करंट अफेयर्स है। DBCA श्रृंखला ये दो सेकेंड ये वीडियो है, आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। उन कैंडिडेट के लिए जो बीपीएससी के एग्जाम देंगे, बिहार दरोगा, Bihar police, Bihar home guard, forest guard, B.Ed, सिपाही भर्ती, बीएसएससी, कर्मचारी भर्ती, बेल्ट्रॉन, यानी कि जितने भी बिहार में एग्जाम होते हैं जिसमें करंट अफेयर्स पूछा जाता है, उन तमाम एग्जाम में आपको बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहे आगे के मंथली और आगे के अपडेट पाने के लिए। हम लोग यहाँ पे जो कवर करेंगे आज जो जनवरी के सेकेंड वीक का है, इसके बाद जो है कि थर्ड वीक का जो कि 21 जनवरी को यहाँ पे आपको अपलोड हो जाएगा और फोर्थ जो है कि 28 जनवरी को यहाँ पे आपको मिल जाएगा। लास्ट में हम लोग यहाँ पे रिवीजन के तौर पे मंथली यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जो कि इन तमाम क्वेश्चन उसमें आपको सम्मिलित होंगे। तो वहाँ पे रिवीजन के तौर पे आपको हो जाएगा, जिससे आपको पीडीएफ के यहाँ पे ज़रूरत नहीं होगी। तो आइए शुरू करते हैं वीक टू करंट अफेयर्स का। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, कोरोना के टीकाकरण से पहले ड्राई रन किया जा रहा है, इसमें ड्राई रन का मतलब क्या है? तो सभी आप लोग आप लोग सबसे पहले आपको मन में सोच लेना है कि कौन सा आंसर है। मैं यहाँ पे पूरे डिटेल के साथ यहाँ पे कवर करूँगा, इसका रीजन क्या है, सब कुछ जो फैक्ट वाइज यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो इस यहाँ जो सबसे सटीक आंसर है आपका पूर्वाभ्यास। इसका जो सही आंसर है पूर्वाभ्यास, यानी कि जितने भी कोरोना से टीका लगेंगे उससे पहले सभी राज्य में ड्राई रन किया जा रहा है। इसका मतलब यह है कि पूर्व अभ्यास यानी कि कैसे टीका लगाना है उन सभी के तमाम जानकारी जो है कि हेल्थ वर्कर्स को यहाँ पे दिया जा रहा है, जिससे कोई इशू ना हो। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आज के डेट में ड्राई रन काफ़ी चर्चित है, तो इसको आपको जानना बहुत ही बेहद आवश्यक है। तो यहाँ पे ड्राई रन का मतलब है कि पूर्वाभ्यास। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है उसको हम लोग कवर करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में संजय गांधी जैविक उद्यान पटना, हम लोग चिड़ियाघर पटना की बात कर रहे हैं, एक उर्वशी की मौत हुई है, इनमें से कौन थी? तो आपको यहाँ सही आंसर सेलेक्ट करने हैं। फर्स्ट में है शेरनी, सेकंड ऑप्शन है बाघिन, थर्ड में हाथनी और डी में हीरा। तो आपका सही आंसर यहाँ पे सेलेक्ट करने हैं, कौन से आंसर होंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है सही आंसर। मैं इसका पूरा फैक्ट वाइज यहाँ पे आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे जो उर्वशी थी ये आपका शेरनी थी, राइट। सही आंसर जो है कि ए होगा। यहाँ जो संजय गांधी जैविक उद्यान में इसे 2004 में लाया गया था और जो है कि अपने पूरे जीवन काल लगभग जो है कि एक शेर का जीवन काल 18 से 20 साल होता है, तो ये 18 वर्ष की हो चुकी थी और एक फीमेल थी, इसलिए शेरनी है। और ये बोकारो से पटना लाया गया था। जो बोकारो का जो वहाँ पे चिड़ियाघर है वहाँ से जो है कि पटना चिड़ियाघर में इसे 2004 में शिफ्ट किया गया था और हाल ही में इसका जो है कि मृत्यु हुआ है। तो इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद कर लेना है इसको। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने है कि बिहार के विधानसभा अध्यक्ष कौन है। तो यहाँ पे आपको सही आंसर बना बताना है। तो सही आंसर इसका है ए, विजय कुमार सिन्हा। विजय कुमार सिन्हा को हाल ही में बिहार के विधानसभा अध्यक्ष बनाया गया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। और जो भी मंत्रिमंडल में चेंज होते हैं या किसी भी विधानसभा या विधान परिषद में कोई चेंजेज होते हैं तो वहाँ से क्वेश्चन आने का मैक्सिमम चांसेज होता है। तो यहाँ आपको आंसर आपको याद रखना है विजय कुमार सिन्हा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बिहार का पहला पक्षी महोत्सव कहाँ पर मनाया जाएगा? तो बहुत है वीवीआई क्वेश्चन, क्योंकि जो भी मैं यहाँ पे क्वेश्चन सेलेक्ट किया हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसी को सेलेक्ट किया हूँ। कोई अनर्गल यहाँ पे क्वेश्चन आपको नहीं मिलेंगे, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से है सिर्फ उसी को हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है बिहार का पहला पक्षी महोत्सव कहाँ पर मनाया जाएगा, तो सही आंसर इसका है जमुई। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको इसको याद रखना है। इसका जो है कि कब से कब तक होगा, तो 15 से 17 जनवरी तक इसका आयोजन होगा, 15 से 17 जनवरी तक। और इसका उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी करने वाले हैं। और ये कहाँ पे होगा, तो नागी सेंचुरी में, नागी सेंचुरी है एक, वहीं पे इसका आयोजन होगा। तो इसको भी आपको याद रखने हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे संबंधित है कि जेपी सेतु अवस्थित है कहाँ पे है, तो आपको किस नदी पे है आपको ये बताना है। तो पहला जो है गंगा नदी, गंडक नदी, सोन नदी, फल्गु नदी, चार ऑप्शन आपके सामने हैं, कौन से आपको सिलेक्ट करने हैं। तो इसका जो सही आंसर है गंगा पर। तो जेपी सेतु कहाँ अवस्थित है, गंगा नदी पे। ये भी क्वेश्चन मैक्सिमम चांसेज रहते हैं कि आने का, राइट, क्योंकि यहाँ पे जो मैक्सिमम जो गंडक जो है कि लगभग उसी के पास से गुजरता है, तो काफ़ी लोग इससे जो है कि अवगत नहीं हो पाते हैं। तो आपको इसको छोटा सा जो है ये क्वेश्चन है बट बहुत ही आ, मामला बिगाड़ सकता है, क्योंकि ये क्वेश्चन मैक्सिमम चांसेज है कि आपको आ सके। तो आपको ध्यान रखना है कि गंडक पे नहीं है, गंगा नदी पे है, राइट। सही आंसर इसका ए है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गणेश शंकर विद्यार्थी का हाल ही में निन्यानवे वर्ष के उम्र में निधन हुआ, वह किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? आपको सही आंसर यहाँ पे सेलेक्ट करने हैं, किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे तो आपको बताना है। सही आंसर जो है इसका सी, राजनीतिक से जुड़े हुए थे गणेश शंकर विद्यार्थी। एंड इसका जो है कि निन्यानवे वर्ष के उम्र में इनका जो है कि निधन यहाँ पे हो गया है। तो आपको इतना ही ध्यान रखता है, इसमें ज़्यादा कुछ फैक्ट है नहीं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नागी नटकी पक्षी आश्रयणी में आयोजित राज्य का पहला कलरव राज्य पक्षी महोत्सव कब से कब तक मनाया जाएगा? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम लोग पहले ही कवर कर चुके हैं। लेकिन यहाँ पे पूरा जो है कि नागी मैंने बताया था कि नागी में होने वाला है, तो इसका जो कि पूरा नाम है नागी नटकी, और ये कब से कब तक होने वाला है तो मैंने पहले ही डिस्कस कर चुका हूँ, पंद्रह से सत्रह जनवरी के बीच में होगा। और इसका जो है कि उद्घाटन सोलह जनवरी को माननीय मुख्यमंत्री जी करने वाले हैं। तो ये राज्य का पहला पक्षी नागी नटकी और कलरव राज्य पक्षी महोत्सव, ये भी आपको क्वेश्चन यहाँ से यहाँ से सिर्फ निकल के आ सकता है। कलरव राज्य पक्षी महोत्सव कब से कब तक मनाया जाता है, या नागी नटकी में पक्षी आश्रयणी में आयोजित मेला जो या कह सकते हैं महोत्सव कब से कब तक चला, तो इन दोनों को यहाँ पे इसको और इसको आपको याद करके रखना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे पंद्रह से सत्रह जनवरी तक जो कि जमुई में J A M U I Jamui में होने वाला है। किस डिस्ट्रिक्ट में है तो जमुई में, और कहाँ पे नागी नटकी पक्षी आश्रयणी। तो बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, कहीं आप लोग इसको नोट कर ले, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है देखते हैं। यहाँ जो क्वेश्चन है लास्ट क्वेश्चन है आप सभी के सामने, आप सब देख पा रहे हैं, एनिमल फार्म के लेखक कौन है। तो यहाँ पे जो आप लोग कहेंगे कि ये बिहार से रिलेटेड कैसे है, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में इनका जो कि प्रतिमा को तोड़ दिया गया है, तो उसी से क्वेश्चन यहाँ पे अराइज हो जाता है कि आखिर एनिमल फार्म के लेखक कौन है और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं। चूँकि ये एनिमल फार्म यहाँ से बिहार से कुछ भी अभी तक क्वेश्चन को देखने के बाद ये नहीं लग रहा है कि बिहार से रिलेट है, लेकिन ये बिहार से रिलेट करता है, इसलिए मैं यहाँ पे क्वेश्चन को इसको लिया हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो एनिमल फार्म जो है बहुत ही प्रसिद्ध है, इसलिए आपको इसको याद करके रखना है। इनका जो है कि सही आंसर है जॉर्ज आरवेल। आपको ये आंसर याद रखना है, जॉर्ज आरवेल। चूँकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो मोतिहारी में प्रतिमा इनका था, कहाँ पे था आपको याद रखना है, मोतिहारी में।
और इनका प्रतिमा को हाल ही में कुछ असामाजिक तत्वों ने इसे तोड़ दिया। चूँकि ये पहले से प्रतिमा अवस्थित थी और ये ब्रिटिश शासनकाल के एक भारतीय सिविल सेवा के अधिकारी इनके पिता थे और इनका जो पुत्र थे जॉर्ज आरवेल, तो इन्होंने ही एनिमल फार्म के लेखक लिखे थे। यानी कि कब लिखे तो आपको याद रखना है 1945 में इसे लिखा गया था। और उसी टाइम में लगभग 1948 में आपको देखते जाना है, 1948 में एक पुस्तक लिखे थे उन्नीस सौ चौरासी। समझ जाइए कि यानी कि पहले की उन्होंने कल्पना की थी आगे की कि उन्नीस सौ चौरासी उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, उसमें क्या लिखा गया था कि राजसत्ता अपने नागरिकों के बुनियादी अधिकार देने से कैसे वंचित करता है, इस पुस्तक में जिक्र किया गया है। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट पुस्तक है जो कि 1948 में लिखा गया था। कौन पुस्तक लिखा गया था? उन्नीस सौ चौरासी। ये भी आपको क्वेश्चन आ सकता है। तो आपको यहाँ से कई क्वेश्चन एराइज हो गए कि एनिमल फार्म के लेखक कौन है, एनिमल फार्म के लेखक कौन है, तो जॉर्ज आरवेल, और इन्होंने 1945 में इसे लिखी थी। और फिर 1948 में इन्होंने कौन से पुस्तक लिखे थे? उन्नीस सौ चौरासी। उन्नीस सौ अड़तालीस में आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ चौरासी। तो ये आपको कई सारे यहाँ से क्वेश्चन एराइज हो जाते हैं। तो इसका जो है कि हाल ही में प्रतिमा तोड़े गए हैं, तो ये बहुत ही चर्चित विषय है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आपको एराइज होने के मैक्सिमम संभावना बन जाते हैं। अब जो यहाँ पे इनका प्रतिमा को अनावरण कब किया गया था, तो इनका जो प्रतिमा एक ब्रिटिश ही पत्रकार थे, उन पत्रकार का नाम था इयान जैक, जो उन्नीस सौ तिरासी में खोजते हुए पता लगाया था कि आखिर इनका जन्म कहाँ हुआ। ब्रिटिश पत्रकार कौन थे? इयान जैक, जो उन्नीस सौ तिरासी में खोजा कि इनका जन्म कहाँ हुआ और उसके बाद जो है कि मोतिहारी में इनका प्रतिमा को अनावरण किया गया। तो इसको याद रखना है, उन्नीस सौ तिरासी में खोजे कि इनका घर कहाँ है, ब्रिटिश पत्रकार, और पहले ही उन्नीस सौ चौरासी यहाँ पे पुस्तक लिख चुके थे। कौन लिखे थे? जॉर्ज आरवेल। ये भी आपको याद रखना है जो मैंने पहले बताया। तो आज के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो आप सभी को शायद बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है। बिहार के वो तमाम एग्जाम में जो बीपीएससी, बिहार दरोगा, बिहार पुलिस, होमगार्ड, फॉरेस्टर, B.Ed सिपाही भर्ती, बीएसएससी कर्मचारी भर्ती, बेल्ट्रॉन और भी जो बिहार में एग्जाम होते हैं उन सभी में बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है। तो ये पार्ट टू वीडियो था वीक टू का, एंड वीक थ्री का इक्कीस जनवरी को यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएगा और वीक फोर का यहाँ पे अट्ठाईस जनवरी को यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएगा और लास्ट में एक पूरे मंथ का यहाँ पे रिवीजन के तौर पे आपको मिल जाएगा। तो आप सभी के लिए बहुत ही बेनिफिशियरी है, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा। काफ़ी मेहनत करने के बाद वीडियो बनाए हैं, तो आज के बाद जो है कि वीडियो कंटिन्यू रहेगा, यानी कि सभी प्रत्येक वीक में आपको वीडियो प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ये डेली करंट अफेयर्स के नाम से हैं क्योंकि डेली का करंट अफेयर्स एक साथ आपको वीक में प्रोवाइड किया जाता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी के साथ मिलते हैं वीक थर्ड में। आप सभी आई होप की वीडियो देख लिए होंगे और वीडियो अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you, best of luck.